Good morning friends, welcome back on my YouTube channel bilingualknowledge। जैसा कि हमने कहा था कि हम एक सीरीज़ लेके आने वाले हैं, वन हंड्रेड क्वेश्चंस की सीरीज़ रहेगी हमारी यूपी के GK questions की, जिसमें हम आ, सारे टॉपिक्स कवर करेंगे। जैसा कि हमारा पहला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश को पूर्व में किस नाम से जाना जाता था? तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा, यूनाइटेड प्रोविन्स। क्वेश्चन नंबर टू है, उत्तर प्रदेश में नागों का प्रधान केंद्र कौन सा था? तो इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, मथुरा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, उत्तर प्रदेश राज एक्ट गवर्नर जनरल द्वारा कब हस्ताक्षर हस्ताक्षर किए गए थे? तो इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, 7 दिसंबर 1947 को। क्वेश्चन नंबर फोर्थ हो जाएगा, उत्तर प्रदेश पंचायत राज संशोधन अधिनियम कब पारित किया गया? तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, 1994 को। क्वेश्चन नंबर फाइव हो जाएगा, उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री रहने वाले व्यक्ति का नाम बताइए। तो ये हमारे गोविंद बल्लभ पंत जी थे, option number A is right. Question number six है, उत्तर प्रदेश में सबसे अल्प समय तक कौन मुख्यमंत्री पद पर रहे थे? तो ये हमारे त्रिभुवन नारायण जी थे, जिनका जो कार्यकाल था वो 18 अक्टूबर 1970 से 4 अप्रैल 1971 का रहा था। इन्होंने सबसे कम कार्यकाल तक यूपी में सीएम पद पर कार्य किया था। उत्तर प्रदेश के राज्यपाल का नाम बताएं। तो ये इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि जो अभी प्रेजेंट में उत्तर प्रदेश के राज्यपाल हैं वो आनंदीबेन पटेल को बनाया गया है। क्वेश्चन नंबर एट है, उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो फ्रेंड्स, जैसे कि सेंट्रल गवर्नमेंट में प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, वैसे ही उत्तर प्रदेश में या किसी भी राज्य में जो मुख्यमंत्री की नियुक्ति है वो राज्यपाल के द्वारा की जाती है। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट है, उत्तर प्रदेश में स्थानीय स्वशासन ढांचा किस प्रकार का है? तो स्थानीय स्वशासन हमारे पास, हमारे यहाँ पर जो ग्राम पंचायत होती है वो त्रिस्तरीय होती है। तो हमारे यहाँ पे जो स्थानीय स्वशासन का ढांचा है वो त्रिस्तरीय है। तो option number C is a right answer. Question number ten हो जाएगा, उत्तर प्रदेश में काकोरी षड्यंत्र कब हुआ? तो यह जो है नौ जुलाई 1925 को हुआ था, जो कि गोरखपुर के आसपास की एक घटना है। तो ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, उत्तर प्रदेश में विधानसभा को भंग करने का अधिकार किसके पास होता है? तो स्टूडेंट्स, जैसे कि सेंट्रल गवर्नमेंट में लोकसभा को भंग करने का अधिकार राष्ट्रपति के पास होता है, वैसे ही विधानसभा को भंग करने का अधिकार स्टेट में राज्यपाल के पास होता है। तो इलेवेंथ का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, अशोक द्वारा निर्मित भारत का राजचिन्ह सिंह स्तंभ उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है? तो यह सारनाथ में है, जो कि हमारा राष्ट्रीय चिन्ह भी है।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन, उत्तर प्रदेश में कौन से नगर व्यवसाय, शिक्षा व कला के प्रमुख केंद्र थे? तो उत्तर प्रदेश में अगर बात की जाए मथुरा हो, कौशाम्बी हो या प्रयागराज हो, सभी में क्या था, हमारे जो नगर हैं ये शिक्षा व कला के प्रमुख केंद्र माने गए हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, उत्तर प्रदेश यूपी प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कब स्टार्ट हुआ? तो फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो कि यूपी के मेरठ ज़िले से स्टार्ट हुई थी, तो ये अट्ठारह सौ सत्तावन में स्टार्ट हुई थी। तो option number D is right answer. Question number fifteen है, उत्तर प्रदेश के किस नगर में आ, किस नगर में स्थित है ताजमहल, किस नगर में स्थित है सॉरी। तो ये जो आपका ताजमहल है वो उत्तर प्रदेश के आगरा ज़िले में स्थित है, जिसको शाहजहाँ के द्वारा मुमताज़ महल की याद में बनवाया गया। किस सन में उत्तर प्रदेश का नाम संयुक्त प्रांत रखा गया? तो उन्नीस सौ सैंतीस में, 1937 में जो यूपी का नाम था वो संयुक्त प्रांत कर दिया गया था और उसके बाद में जो 24 जनवरी 1950 को इसका नाम उत्तर प्रदेश कर दिया गया। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन हो जाएगा, बौद्ध धर्म की वज्रयान शाखा का उदय उत्तर प्रदेश में कहाँ पर हुआ था? तो ये जो बौद्ध धर्म की वज्रयान शाखा है वो यूपी के सारनाथ से स्टार्ट हुई थी, जो कि ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन है, उत्तर प्रदेश में अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति का आरंभ किस नगर में हुआ था? तो ये जो आरंभ हुआ था वो मेरठ ज़िले से स्टार्ट हुआ था, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, उत्तर प्रदेश भारतीय गणतंत्र का एक पूर्ण राज्य किस सन में बना था? तो ये जो बना था 26 जनवरी 1950 को भारत का एक पूर्ण राज्य बन चुका था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, उत्तर प्रदेश के किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो ये आ, किया था हमारे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने, जो कि हमारे आ, भारत के प्रथम प्रधानमंत्री भी थे। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। इसी तरह की वीडियो को पाने के लिए, इस सीरीज़ को पूरा देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching this video.